हमारी कहानी है मिलकर होगी जीत हमारी एक बहुत बड़ा सा जंगल था जंगल में एक छोटा सा खरगोश रहता था जिसका नाम था बीजू बीजू एक दिन पेड़ के नीचे सो रहा था तब ही उसकी एक दम से मींद खुली कुछ आवाज आ रही थी घर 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 बीजू ने फिर से सोने की कोशिश करी फिर से आवाज आ गई घर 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 बीजू को यह आवाज जंगल में कभी पहले नहीं आई थी तो बीजू ने कहा क्या हो सकती है यह आवाज चलो मैं अपने दोस्त बंदर से पूछता हूं शायद उसे पता हो तो बीजू दोड़ा दोड़ा बंदर के पास गया उसे का बंदर भया ज़रा उपर से देखो तो यह आवाज किसकी है तहां से आ रही है यह आवाज तो बंदर बोला चलो उचल के जाता हूँ मैं एक पेड़ से दूसरे पेड़ बंदर उचला और पहुँचा आवाज की तरफ फिर उसे का हाँ बीजू देखो दो आदमी है वहाँ और एक वो पेड़ की काटने की कोशिश कर रहे है उसी की आवाज है उनकी आरी चल रही है पेड़ के उपर घर घर बीजू ने बोला अरे बंदर भया उन्होंने हमारा जंगल काट दिया तो हम कहां रहेंगे सारे दोनों के दोनों दोस्त परिशान हो गए उन्होंने का चलो अब हम भालू के पास चलते हैं तो वो दोने पहँचे अपने तीसरे दोस्त भालू के पास भालू पने भी आवाज सुनी उसने का इसका तो कुछ जल्दी से काम करो नहीं तो पेड़ काट देंगे अब के हम कहां रहेंगे तो सबसे पहले भालू ने उनको डराने की कोशिश करी वो दोडा हुआ गया और लकड़ारों को हाँ करके डराया पर लकड़ारे कोई भालू से हाँ करके डरने वाले थे उन्होंने अपनी बंदू दिखाई और विचारा भालू तो भाग के दुबग दया अब बीजू और बंदर फिर सोचने लगे कि अब करें तो क्या करें किस के पास जाएं तो बीजू ने का चलो चलते हैं न वह हमारे दो दोस्त हाथी उनके पास चलते हैं भई शायद हो ही कुछ करें तो वह पहुचे अपने दोस्त हाथियों के पास हाथी दोनों बोले हाँ चलो हम चलते हैं हम जरूर डलाएंगे तो हाथी पहुचे लकड़ारों के अपनी बड़ी सी बंदू और हाती बोले नहीं भाईया हम तो जा रहे हैं अपने घर वो भी चले गए अपने घर अब बीजू और बंदर दोनों के दोनों परिशान खुम रहे हैं कहा चलो भे यह तो बहुत गंभीर बात है जंगल कट गया तो हम रहेंगे कहा सब के सब तो वो पहुंचे अपने राजा शेर के पास तो शेर राजा ने कहा बीजू क्यों आए हो तुम यहां पर बीजू डरते डरते बोला महराज हमारा जंगल कोई काट रहा है हम क्या अब जानवर कहा रहेंगे शेर राजा ने बड़े तहारते हुए कहा बीजू क्या भोल रहे हो तुम ऐसा कभी नहीं हो सकता बीजू ने का चल के देखिए ना महराज तो शेर वहां पहुंचा उसने देखा दूर से देखा हां दो आदमी पेड काट रहे थे घर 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 तो शेर राजा दारते हुए करके वहां पहुंचे पर उन लकड़ हारों ने दिखा दी शेर को अपनी बड़ी सी बंदूग तो शेर भी दुबग गया पेड़ों के पीछे उसमें का भई यह तो मुझे भी मार देंगे मैं नहीं इनसे कुछ कर सकता तो बंदर और फिर बी अब तो हमारे पास कोई नहीं बचा किसके पास जाएं शेर राजा भी चले गए तब बंदर बोला अरे बीजू मेरे पास एक सुझाव है क्यों ना मेरी एक दोस्त है रानी मधुमक्षी उसके पास चले बीजू ने बोला हाँ छोटी सी मधुमक्षी वो क्या करेगी बंदर में का चल के देखने में तो कोई हर्जा नहीं है सो दोनों पहुँचे रानी मधुमक्षी के पास रानी ने सारी बात सुनी और कहा हाँ बंदर भईया तुम सही कह रहे हो अगर हमारे पेर कट गए तो हम कहा रहेंगे तो फिर उसने कहा चलो मैं चलती हूँ अपनी सेना लेकर और रानी मधुमक्षी ने अपनी सेना ली और छोड़ दी उनको उन लकड़ारों के उपर लकड़ारे ओह ओह बहुत बहुत काट लिया काट लिया भागो यहां से कहते वे भाग गए और जंगल में खुशी की लहर दोड़ गई सब ने कहा मिलकर हो गई जीत हमारी